और भारती राजधानी दिली में G20 समिट को एक एतिहासिक डील के लिए याद किया जा रहा है यह डील भारत यूरोप और मिडल इस्ट यानि की खाड़ी देशों के बीच हुई है इससे भारत यूरोप मिडल इस्ट एकोनॉमिक कोरिडोर डील कहा गया है इसे चीन के दो प्रोजेक्ट का जवाब माना जा रहा है बेल्ट एंड रोड इनिश्टिव और चाइना पाकिस्तान एकोनॉमिक कोरिडोर या EP-EC एक लहाज से EP-EC को VRI का ही हिस्सा माना जाता है फिलहाल आठ देश इस एकोनॉमिक कोरिडोर का हिस्सा है इस डील के बेश्रुमार फायदे हैं और इसे दस साल में कंप्लीट करने का टार्गेट भी है एकनोमिक कोरिडोर की एहमियत को अमेरिका के राश्टेपती जोबाईजर ने साफ किया उनने कहा कि वन अर्थ वन फ्यूचर और वन फैमिली का फार्मूला प्राइम मिनिस्टर नरेंदर मोजी ने दिया है उनका सुक्रिया